हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं चैनल, आज मैं आपके ले लेके आए हूँ, फलाहारी कोपते की रेसिपी, ये बिलकुल नई रेसिपी है, नवरातरे के वर्ष चल रहे हैं, तो इस नवरातरे बनाएए बिलकुल नई रेसिपी, आप इसे एक बार जरूर बनाएएगा, य देखे, ये अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होते हैं, इसके अंदर मैंने स्टफिंग भी भरी है, ड्राइफ रोट्स की, और मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आये, तो प्ली इसे लाइक कीजिएगा, और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कीजिएगा, तो चल ये बनाना बहुत ज़रूरी है, मुफली को जार में डालीजे, इसमें डालीए तीन हरी मेच, हरा धनिया, थोड़े सा फुदीना, इस पेस्ट से हमारी क्रेवी बहुती टेस्टी बनेगी, इसमें डालेंगे हमें एक चम्मत सेंदा नमक, आप जो भी नमक खाते हों, वो समार कीजिए एक कप पानी, और इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे, देखिए पेस्ट रिदम रेडी हो चुका है, चलिए हम अपने कुफते बनाने की तिहारी करते हैं, ये मैंने दो बॉइड डालू लिए है, इसे अच्छी तरह मैश कर दिया है, आप इसे कभी कर सबी कर सकते हैं इसमें मैं डालूँगी दो चम्मच कुट्टो का आटा, एक चम्मच का टीवी हरिमेच, वन थर्ड कब हरा दनिया, भुनेवे जीरे का पाउडर, आदा चम्मच, और इसमें हम डालेंगे सेंदा नमक, सेंदा नमक मैं आदा चम्मच का भी हाफ योज कर रही हूँ, नमक आ अब अपने ठीस के अनिसार डालें, इसे अच्छी तरह मिक्स कर लीजे, इसे हातों की हल्प से अच्छी से मिक्स कर लीजे, एक स्मूझट बनाना है हमें, इसके यक कोफटे रेडी करने हैं, चलिए इसकी स्टपिंग कियार कर लेते हैं, इसके लिए कटे ट्राइफ आप कद्दुकस कियावा भी यूज़ कर सकते हैं एक चममच केश्मिश इसे अच्छे से मेक्स कर लीज़े अब खोपते बनाने के लिए अपने हाथों पे थोड़ा सा ओयल लगा लीज़े और इसके छोटे छोटे बॉल्स तेयार कीज़े इसके अंदर हमें ये स्टाफिंग बढ़नी है देखे इस तरह से इसको थोड़ा सा फ्लाट कर लीज़े और इसके अंदर थोड़ी सी स्टाफिंग भरके चारो तरफ से कवर कर लीज़े और इसके छोटे-छोटे बॉल्स तियार कर लेगे हैं देखे इसी तरह से मैं आपने सारे बॉल्स तियार कर लूँगी बहुत इजी है इसे बनाना और अगर आप इस रेसिपी में कुट्टू के आटे का यूज नहीं करना चाहते तो आप सिंघाड के आटे का भी यूज कर सकते हैं यह उतने ही टेस्टी बनेंगे इसी तरह से मैं अपने सारे बॉल्स तियार कर लोगी अब एक पैंड में तेल गरम कर लीजिए और इसे हम डिप फ्राइ करेंगे सारे बॉल्स इसमें डाल दीजिए फ्लेम को मीडियम ही रखे जिसे की अंदर तक ये बॉल अच्छे से पड़ जाएं इसे ब्राउन होने तक हमें पकाना है कुफते ब्राउन हो चुके हैं इन्हें हम निकाल लेते हैं चलिए इसकी ग्रेवी तियार कर लेते हैं इसमें हम एक पैंड में दो चमच तेल ले लेंगे और आदा चमच जीरा डाल लेंगे जीरे को ब्राउन होने देंगे इसमें हम जो हमने पेस्ट रेडी किया था वो दो चमच डालूंगी मैं और इसमें डालूंगी आदा कप कहीं इसे अच्छे से मैक्स कर लीजे इसे हम थोड़ी देर बगाएंगे जैसे ही इसमें एक बॉयल आएगा हम इसमें अपने सारी को कोपते डाल देंगे इसमें मैं डालूंगी एक चौथाई चमच नमक हमने पेस्ट में भी नमक डाला था इसलिए अगर आप ज्याज़ा नमक नहीं खाते तो आप नमक मध डालिए इसमें हम एक कप पानी डाल लेंगे और अपने सारे कोपते इसके अंदर डाल के अच्छे से पकाएंगे जब तक हमारी कोपते बिल्कुल सॉफ्ट नहीं हो जाते दो मिनिट पकने दीजे दो मिनिट डखके पका लेजे और इसमें हरा धन्या डाल के इसे सर्व कर लेजे लीजे हमारे फलाहारी कोपते पिल्कुल तैयार हैं आप इसे सामक के चावल के साथ खाईए ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं एक बार जरूर ट्राइ कीजेगा इसे और मुझे कमेंट करके जरूर पताईएगा ये कैसी लगी और मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन को जरूर दबाईएगा जिससे कि आप मेरे सारी रेसिपी देख हुआब लग रूर फसो अजिससे लगने अपने ये जाइखएब करे दोंडिसा नहीं कि आप सारी हुएएगा